नमस्कार दोस्तों, उच्च माध्यमिक बोर्ड परीक्षा अजमेर जो आयोजित होती है उसमें इतिहास विषय में आपके एक मानचित्र आधारित क्वेश्चन आता है और जो आपके पांच अंक का क्वेश्चन रहता है, यानी मानचित्र के आपके पास पांच पॉइंट आते हैं, वो कैसे सही करें वो आज की कक्षा में हम बात करेंगे। उससे पहले हम आपके सामने एक मोबाइल नंबर प्रस्तुत करते हैं। 12th आप उत्तीर्ण करने के बाद कौन से क्षेत्र में जा सकते हैं, करियर के लिए आपके कौन से क्षेत्र में ऑप्शन है, उनकी समस्त जानकारी हम ग्रुप के माध्यम से देंगे। तो आपके सामने एक टेलीफोन नंबर है, उस पर आपको क्या करना है, अपना खुद का नाम और जिले का नाम लिख के मैसेज करना है। कॉल वगैरह नहीं करना, हाय हेलो मैसेज नहीं लिखना, केवल आपको क्या करना है, अपना नाम और जिले का नाम लिखना है। एक बार मोबाइल नंबर इसको नोट कर लेना, seven eight five two eight one nine zero two one. ये जो नंबर है इस पे आपको क्या करना है, अपना नाम और अपने जिले का नाम लिखना है। हम उसमें ग्रुप में ऐड करेंगे और उसके बाद आपको 12th के बाद कौन से क्षेत्र में करियर के बढ़िया ऑप्शन है उसके लिए मार्गदर्शन किया जाएगा समय समय पर। रही बात, जब जैसे ही कल आपके हिस्ट्री का पेपर होगा उसके ठीक पंद्रह मिनट के बाद इसी YouTube चैनल पर आपको क्या करवाया जाएगा, हिस्ट्री का पेपर सॉल्व करवाया जाएगा विशेषज्ञ के द्वारा। इसीलिए आप क्या करना है, इस चैनल को सब्सक्राइब लाइक जरूर करना। अब बात करते हैं कि आज जो आपके पेपर आएगा उसके पांच पॉइंट हैं, वो कौन कौन से महत्वपूर्ण हैं, उनसे संबंधित हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जो मैप में आपके आएगा उसको क्या करना पड़ेगा। जैसे ही आपको मैप प्राप्त होता है उसके ऊपर जो बोर्ड के रोल नंबर है वो आपको क्या करना है, फिल करने हैं। बोर्ड के रोल नंबर फिल करने के बाद आपको क्या करने हैं, पांच पॉइंट है, अथवा में भी मिलेगा, सेलेक्ट करने हैं। जैसे अथवा में दो क्वेश्चन आएंगे ऊपर और नीचे, यदि ऊपर वाला क्वेश्चन सेलेक्ट कर रहे हैं तो पांचों पॉइंट ऊपर वाले के आपको क्या करना है, फिल करना है। और कैसे करोगे, पेंसिल का प्रयोग करते हुए उस राज्य में क्या करना है आपको दर्शाना। जैसे आपके सामने पहले पॉइंट की बात करते हैं कि पहला पॉइंट है चौरी चौरा, जो कि कौन से राज्य से संबंधित है। यहाँ पर थोड़ा सा कौन सा राज्य दर्शाना है, ये उत्तर प्रदेश, और यहाँ पर आपने क्या कर दिया, बिंदु बना दिया और यहाँ पर लिख दिया चौरी चौरा। इस प्रकार से क्या करना है आपको मैप में दर्शाना है। मैप में बिंदु बनाकर यदि जगह कम पड़ रही है तो तीर करके क्या करना है उसको आगे लिख देना है। फिर दूसरा आपका दिख रहा है अमरावती, सेकंड यहां पर क्या है, अमरावती, और अमरावती का संबंध है वो कौन से राज्य से है, महाराष्ट्र राज्य से। तो मैप में ये हो गया आपका महाराष्ट्र राज्य और यहां पर क्या लिखोगे, अमरावती, ये हो गया अमरावती। अमरावती के बाद अगला है मैसूर, और मैसूर का संबंध है वो भारत के कौन से राज्य से है, मैसूर का संबंध कर्नाटक, ये कर्नाटक राज्य, ये महाराष्ट्र, उसके बाद है गोवा, गोवा के बाद है ये कर्नाटक, कर्नाटक में यहाँ पर आपको बिंदु बना के क्या लिखना है, मैसूर, ये हो गया मैसूर। उसके बाद है अगला आ रहा है बीजापुर, अवध, सूरत। यहाँ पर आपको क्या करना है, मैप को अच्छी तरीके से देखना है और एक एक राज्य को अच्छी तरीके से क्या करना है, भरना है। बीजापुर की बात करते हैं, मैसूर, मैसूर के बाद यहाँ पर कर्नाटक राज्य में क्या करना है, आपको एक बिंदु बनाना है और लिखना है बीजापुर।
ये हो गया बीजापुर। ठीक है, बीजापुर का संबंध है वो भी कौन से राज्य से रहेगा? कर्नाटक से। जैसे एक नंबर में चौरी चौरा देख लिया, उत्तर प्रदेश, फिर अमरावती का संबंध हो गया महाराष्ट्र से, मैसूर का संबंध हो गया कर्नाटक से, बीजापुर का संबंध हो गया कर्नाटक से। उसके बाद अगला है अवध। अवध का संबंध रहेगा वो उत्तर प्रदेश से रहेगा। यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा साफ करके आगे लिख रहा हूं, अवध, ये हो गया अवध। कौन से राज्य में दर्शाओगे? उत्तर प्रदेश में। यहां पर आपने अवध दर्शा दिया। फिर मैं इनको साफ कर रहा हूं। कर्नाटक के दोनों याद रखना कौन से, बीजापुर और मैसूर दोनों कौन से राज्य से संबंधित है? कर्नाटक से संबंधित है। फिर अगला है सूरत। यहां पर सूरत का संबंध है वो कौन से राज्य से है? सूरत का संबंध है वो गुजरात से। गुजरात में क्या करोगे? यहां पर पॉइंट बनाओगे और क्या लिखोगे? सूरत। ये हो गया सूरत। इस प्रकार से आपको जब भी मैप में दर्शाना है तो राज्य को क्या करना है, राज्य को एग्जिट सही लेना। उसके बाद यदि आपके मैप में थोड़ा सा बिंदु इधर इधर हो रहा है तो परीक्षक आपको जरूर अंक देगा, पर राज्य का विशेष रूप से क्या करना है, ध्यान रखना है। फिर आता है ग्वालियर और गोवा। यहाँ पर ग्वालियर की बात की जाती है, कौन से राज्य से संबंध रखता है? ग्वालियर। एक तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश का संबंध रहेगा, ग्वालियर का जो भाग है ना वो उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश दोनों का थोड़ा सा कंफ्यूजन में ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो बाउंड्री है उसके जस्ट पास यहाँ पर ऊपर पड़ेगा यूपी और उसके नीचे रहेगा मध्य प्रदेश। तो यहाँ पर दोनों की जो बाउंड्री के पास यहाँ पर क्या लिखोगे? ग्वालियर। ये हो गया ग्वालियर। और कपड़े के लिए भी प्रसिद्ध है ग्वालियर। आगे यदि आपको राज्य याद रहता है तो क्या लिखोगे? एमपी। ध्यान रखना इसकी उत्तर प्रदेश की सीमा के जस्ट नीचे है, तो जब भी यदि मैप है तो थोड़ी सी सीमा का ध्यान रखना कि ग्वालियर को कौन से राज्य में दर्शाओगे, मध्य प्रदेश राज्य में दर्शाओगे। ग्वालियर के बाद अगला आता है मैप में गोवा। गोवा की बात करते हैं, ऊपर महाराष्ट्र राज्य है, फिर नीचे कर्नाटक राज्य है, दोनों के बीच में एक छोटा सा राज्य है जिसका नाम क्या है? गोवा। यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस गोवा राज्य को दर्शाएंगे। गोवा के बाद अगला आता है सारनाथ और नागपुर। नागपुर का संबंध है वो कौन से राज्य से रहेगा? महाराष्ट्र से रहेगा। सारनाथ यहाँ पर ये उत्तर प्रदेश राज्य है। उत्तर प्रदेश राज्य में आपको बिंदु बना के क्या लिखना है? सारनाथ। ये हो गया आपके सारनाथ। ठीक है, उत्तर प्रदेश में दर्शाना है सारनाथ। और उसके बाद सारनाथ के बाद आता है नागपुर। नागपुर का संबंध है वो कौन से राज्य से रहता है? महाराष्ट्र से। यहां पर क्या करोगे, बिंदु बना के क्या लिखोगे? नागपुर। यह हो गया नागपुर। नागपुर भारत के कौन से राज्य में है? नागपुर भारत के महाराष्ट्र राज्य में स्थित है और मुख्य रूप से संतरे के लिए भी प्रसिद्ध है। नागपुर के बाद आता है साबरमती। साबरमती का संबंध कौन से राज्य से है? साबरमती का गुजरात। यहां पर क्या करोगे, गुजरात में बिंदु बनाओगे और यहां पर लिखोगे साबरमती। यह हो गया आपके साबरमती। कौन से राज्य में है? कोष्टक में यदि राज्य याद है तो क्या लिखोगे? गुजरात।
साबरमती के बाद आता है सांची, कलकत्ता और हम्पी। यहाँ पर कलकत्ता की बात करेंगे, भारत का कौन सा राज्य? पश्चिम बंगाल। ये हो गया पश्चिम बंगाल में, यहाँ पर बिंदु और क्या लिखोगे? कोलकाता या फिर कलकत्ता लिख सकते हो आप, जैसा भी आपके प्रश्न में दे रखा होता है उसके अनुसार लिखना है। कौन से राज्य में हो गया? पश्चिम बंगाल में। उसके बाद रहा है सांची और हम्पी। सांची को देखते हैं तो भारत का मुख्य रूप से मध्य प्रदेश राज्य, कौन सा राज्य? मध्य प्रदेश। यहाँ पर उत्तर प्रदेश और उसके बाद है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य में आपको क्या करना है? बिंदु बनाना है। यहाँ पर हमने बिंदु बना दिया और क्या लिख दिया? सांची। ठीक है, उसके बाद है एक रहता है हम्पी, और हम्पी का संबंध है वो भारत के कौन से राज्य से? कर्नाटक। और ये कौन सा राज्य है? कर्नाटक। कर्नाटक राज्य में आपको बिंदु बनाना और क्या लिखना है? हम्पी, और फिर तीर करके लिख देना नीचे कर्नाटक। कौन सा राज्य? कर्नाटक। सांची मध्य प्रदेश में हो गया, सारनाथ उत्तर प्रदेश में हो गया, नागपुर महाराष्ट्र में हो गया, साबरमती गुजरात में हो गया, और हम्पी है वो कौन से राज्य में हो गया? कर्नाटक राज्य में। उसके बाद है मेरठ और चंपारण। मेरठ का संबंध है वो कौन से राज्य से रहेगा? उत्तर प्रदेश। यहां पर उत्तर प्रदेश राज्य में क्या करोगे? बिंदु बनाओगे और क्या लिखोगे? मेरठ। मेरठ के बाद है चंपारण। चंपारण का संबंध है वो कौन से राज्य से रहेगा? चंपारण का संबंध है बिहार राज्य से। यहां पर उत्तर प्रदेश और उसके बाद है ये बिहार राज्य। यहां पर क्या लिखोगे? चंपारण। ठीक है, तीर कर लो और यहां पर लिख दो चंपारण। चंपारण के बाद है अजंता। अजंता का संबंध है वो कौन से राज्य से रहेगा? महाराष्ट्र राज्य से। कौन से राज्य से दोस्तों? महाराष्ट्र राज्य से। यहाँ पर गुजरात, गुजरात के नीचे महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में आपको बिंदु बनाना है, क्या लिखना है? अजंता। पढ़ी होगी अजंता एलोरा की जो प्रसिद्ध गुफा है, ये अजंता कौन से राज्य में? यहाँ पर महाराष्ट्र में। फिर आता है झांसी, और झांसी का संबंध की बात की जाती है कि जो उत्तर प्रदेश का कुछ भाग मध्य प्रदेश की तरफ जा रहा है नीचे, यहाँ पर ध्यान रखना, यहाँ पर मध्य प्रदेश नहीं है, यहाँ पर कौन सा राज्य है? उत्तर प्रदेश है, पर मध्य प्रदेश में आपको लग रहा है। यहाँ पर क्या करोगे आप? झांसी लिखोगे। क्या लिखोगे? झांसी। और राज्य कौन सा लिखोगे? झांसी के नीचे उत्तर प्रदेश, या फिर लिखोगे यूपी, उत्तर प्रदेश या फिर यूपी। ये हो गया आपके उत्तर प्रदेश में झांसी। उसके बाद होता है दौलताबाद, और दौलताबाद का संबंध है वो कौन से राज्य से है? महाराष्ट्र से। कौन से राज्य से है? महाराष्ट्र से। ये हो गया महाराष्ट्र राज्य, यहाँ पर बिंदु बना दिया, क्या लिख दिया? दौलताबाद। दौलताबाद, दौलताबाद का संबंध है वो कौन से राज्य से है? महाराष्ट्र राज्य से। उसके बाद है वर्धा। वर्धा का भी संबंध है वो कौन से राज्य से है? महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में यहाँ पर बिंदु बना दिया और हमने क्या लिख दिया? वर्धा। ठीक है, दौलताबाद एवं वर्धा दोनों का संबंध है वो कौन से राज्य से रहता है? दोनों का महाराष्ट्र राज्य से रहता है।
उसके बाद अगला है कालीबंगा, और कालीबंगा का संबंध है वो भारत के कौन से राज्य में रहेगा? राजस्थान। राजस्थान की बात की जाती है, यहाँ पर उत्तरी भाग है, यहाँ पर क्या करोगे? बिंदु बनाओगे, लिखोगे कालीबंगा, कालीबंगा। यह हो गया कालीबंगा राजस्थान में। और उसके बाद है धोलावीरा। धोलावीरा का संबंध है वो कौन से राज्य से है? गुजरात। गुजरात में यहाँ पर बिंदु बनाओ और लिखो धोलावीरा, धोलावीरा। और उसके बाद है बारदोली, और बारदोली का संबंध है वो कौन से राज्य से है? गुजरात। तो यहाँ पर क्या करोगे? गुजरात में बिंदु बनाओगे और यहाँ पर क्या लिखोगे? बारदोली। ये हो गया गुजरात राज्य में। कौन से राज्य में हो गया? गुजरात राज्य में। और बारदोली के बाद अगला पॉइंट है सोलापुर। सोलापुर का संबंध है वो भारत के कौन से राज्य से है? सोलापुर का संबंध है वो महाराष्ट्र से। यहाँ पर ये महाराष्ट्र राज्य है और महाराष्ट्र में यहाँ पर क्या लिखोगे? सोलापुर। ये हो गया सोलापुर का संबंध है वो महाराष्ट्र से। उसके बाद है मथुरा, और मथुरा का संबंध है वो कौन से राज्य से है? उत्तर प्रदेश। यहाँ पर राजस्थान की सीमा के पास क्या लिखोगे? पॉइंट बनाओगे, फिर मथुरा कौन सा राज्य है? आगे कोष्टक में लिख देना यूपी। यूपी का मतलब क्या होगा? उत्तर प्रदेश। मथुरा के बाद है कटक, और कटक का संबंध है वो भारत के कौन से राज्य से है? ओडिशा। ये ओडिशा राज्य है और यहाँ पर क्या लिखोगे? कटक। फिर कोष्टक में लिख दो ओडिशा। कौन से राज्य में स्थित है? ओडिशा राज्य में स्थित है कटक। कटक के बाद अगला है बरेली, और फिर है वर्धा। वर्धा का संबंध है वो कौन से राज्य से है? महाराष्ट्र में। यह हो गया वर्धा। और बरेली, बरेली की बात की जाती है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में यहाँ पर बिंदु बनाओगे और क्या लिखोगे? बरेली। थोड़ा सा इस मैप को देख लो। वर्धा का संबंध है वो महाराष्ट्र से है, धोलावीरा का संबंध गुजरात से है, बारदोली का संबंध गुजरात से, सोलापुर का संबंध महाराष्ट्र से है, कटक का संबंध है वो ओडिशा से, बरेली का संबंध है वो उत्तर प्रदेश से। बरेली के बाद अगला आपके सामने बिंदु है सतारा, और सतारा का भी संबंध किससे है? महाराष्ट्र से है। यहाँ पर महाराष्ट्र में क्या करोगे? बिंदु बनाओगे, लिखोगे सतारा। यह हो गया सतारा। सतारा कौन से राज्य में है? महाराष्ट्र राज्य में। यह हो गया महाराष्ट्र राज्य में। सतारा के बाद आता है आरा और जगदीशपुर। आरा का संबंध है वो बिहार से, और जगदीशपुर का भी संबंध किससे है? बिहार से। आरा और जगदीशपुर। यहाँ पर ये पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल के पास झारखंड, झारखंड के बाद अगला ऊपर राज्य कौन सा है? बिहार। बिहार में एक तो यहाँ पर आ जाएगा बिंदु बना के क्या लिखना है? आरा। ये हमने दर्शा दिया आरा। और उसके बाद एक सेकंड है जगदीशपुर। यहाँ पर क्या करेंगे? बिंदु बनाएंगे और क्या लिखेंगे? जगदीशपुर। ये हो गया जगदीशपुर। जगदीशपुर कौन से राज्य में है?
बिहार राज्य में। जगदीशपुर के बाद अगला है बैरकपुर एवं पानीपत। पानीपत, बैरकपुर का संबंध रहता है वो पश्चिम बंगाल से। यहाँ पर बिहार के जस्ट नीचे है वो पश्चिम बंगाल है, यहाँ पर क्या लिखोगे? बैरकपुर। ठीक है, उसके बाद अगला है पानीपत। पानीपत का संबंध है वो कौन से राज्य से रहेगा? हरियाणा। यहाँ पर राजस्थान, राजस्थान के ऊपर पंजाब, पंजाब के पास है हरियाणा। यहाँ पर बिंदु बना के क्या लिखोगे? पानीपत। ये हो गया आपके पानीपत। उसके बाद है मथुरा। मथुरा का संबंध है वो कौन से राज्य से है? उत्तर प्रदेश से है, राजस्थान की सीमा के पास। आगरा एवं मथुरा दोनों यहाँ पर स्थित हैं, मथुरा। और उसके बाद है पाटलिपुत्र। पाटलिपुत्र का संबंध है वो बिहार राज्य से है। यहाँ पर वापस यही जो जगदीशपुर लिखा है इसके जस्ट पास में क्या करोगे? बिंदु बनाओगे, पाटलिपुत्र। पाटलिपुत्र कौन सा राज्य हुआ? बिहार राज्य। कौन सा राज्य हुआ? बिहार राज्य। और उसके बाद है मंदसौर। मंदसौर का जो संबंध है वो कौन से राज्य से है? मध्य प्रदेश। ये मध्य प्रदेश राज्य, और यहाँ पर क्या लिखोगे? मंदसौर। उसके बाद है वर्धमान। वर्धमान का संबंध है वो भारत के कौन से राज्य से है? पश्चिम बंगाल। यहाँ पर मैप में आपने दर्शा दिया, पश्चिम बंगाल में एक बिंदु बना दिया और यहाँ पर क्या लिखोगे? वर्धमान। ये हो गया वर्धमान। उसके बाद है फतेहपुर सीकरी। फतेहपुर सीकरी का संबंध है वो किससे है? उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश में यहाँ पर बिंदु बनाओगे और क्या लिखोगे? फतेहपुर सीकरी। फतेहपुर सीकरी। फतेहपुर सीकरी के बाद है इलाहाबाद। इलाहाबाद को वर्तमान में क्या कहते हैं? प्रयागराज। उत्तर प्रदेश है, यहाँ पर क्या लिखोगे? इलाहाबाद। और यहाँ पर कोष्टक में क्या लिखना है? प्रयागराज। प्रयागराज। तो ये आपके जो इतिहास विषय से जुड़े हुए महत्वपूर्ण मैप थे, उनको हमने क्या किया, भारत के मैप के माध्यम से दर्शाए थे, बिंदु थे। इनको एक बार परीक्षा में जाने से पहले क्या करना है, देखना है, ताकि आपके जो पांच अंक है परीक्षा के वो सही हो सकते हैं। Thank you सभी को।